एक बार फिर से आप सबका स्वागत है नए साल के पहले अपडेट और ये अपडेट रहेगा हाइड्रोजन फ्यूल सैल टेकनोलजी से जुड़ा अभी हम कहा सकते हैं कि करंटली फ्यूचर इस लेक्ट्रिक लेकिन जो असली फ्यूचर रहेगा हम 2025 से उसके बाद की बात करत तो वो हाइड्रोजन होने वाला है ये साल का पहला अपडेट में हाड्रोजन फ्यूल सैल टेकनोलजी के अपडेट से ही शुरू कर रहा हूं अभी कमेंट भी आते हैं कि सब्सक्राइब आप प्लांट पर काम शुरू हो गया 2 गिगावाट कपैस्ट्री का ग्रीन हाइड् सब्सक्राइब पर हाइड्रोजन फ्यूल सैल टेकनोलजी को इस्तमाल किया जाएगा भारत में तो अबराल वीडियो पॉर्टने वाली पूरी जरूर देखेगा और आपका लगे के वीडियो आपके मतलब किती इंफोर्मेशन नहीं थी तो इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेर और लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों पिछले साल का जो मेन अपडेट था फ्यूल सैल टेकनोल से जुटा हुए था के इंडिनोल कॉर्परेशन ने उनका आरेंडी सैटर है फ्रिदाबाद वहाँ पर एक प्लांट सेटप किया था जहाँ पर वो ग्रीन हा रहे हैं और आलड़ी इंडिनल कॉर्परेशन ने टेटा मोडर्स को पंदरा फ्यूल सैल बस का ओडर भी दिया है और इसी हाइडरोजन से उनके प्लांट में बन रही है उससे इन बसों को चलाया जाएगा लेकिन इस साल का सबसे बड़ा अपडेट आया है बेंगलूरू स ओमियम जो की यूएस बेस्ट रेनुवल एनरजी सोलेशन प्रोवाइडर कमपनी है हाल में ही बेंगलूरू में इन्होंने टू गीगावाट का ग्रीन हाइरोजन इलेक्रोलाइजर गीगाफेक्टरी को बनाना शुरू कर दिया है पी-ई-म यानिकी प्रोटोन मेंब्रान हड ру Vive o बनाते है with the use of electricity generated from रन Numal energy इलेक्ट्रोलाइजर छो पानी है-H2O उसको ब्रेक किया जाता है हाड्रोजन और ऑक्सिजन में पानी ओयों कंपनी के सेटप ये लगा कि वो बिल्कु जितने भी important component है इस electrolyzer के उनको भारत में ही बनाया जाएगा जिससे ओवराल जो dependence है other countries पर वो खतम होगी ओयों पूरा एक ecosystem को develop करेगा भारत में रोजिन हम सब जाते हैं काफी important है काफी important processes में इस्तिमाल किया जाता like fertilizer production, refinery processing, steel production methanol blending और हम fuel cell vehicles में तो इस्तिमाल होता ही है अभी जो problem आ रहे है issue आ रहे कि mass adoption क्यों नहीं हो पा रहे ही system कि उसका reason है कि hydrogen production की जो overall cost है वो अभी काफी जादा है अभी roughly कई बर कमने पूछा था कि सर क्या cost रहती है hydrogen production की अगर दोस्तों green hydrogen green energy भी इस्तिमाल करें तब भी डानी ग्रूप रिलाइंस बड़े बड़े बिलियंस बिलियंस की investment इस segment में कर रहे हैं तो हम कह सकते हैं कि 2023 तक तक तकरिवन टू डू डॉलर तक इसका cost आ सकता है टू डू डॉलर यानि की 140-145 रुपे और 2025 तक एक डॉलर तक इसका खर्चा आ जाएगा एक डॉलर यानि क पेट्रोल डीजल से भी कम इसका price आ जाएगा तब हम कह सकते हैं कि mass scale पर इसको इसको इस्तमाल किया जाएगा mass scale adoption का मतलब यह है कि दोस्तों जो हमारी अभी dependence है electricity के लिए coal-based thermal plant पर वो कम होगी हमारी जो dependence है कच्चे तेल के लिए crude oil पर अरब जैसी countries के लिए वो कम होगी अभी हमारी जो dependence है battery cell, electric vehicles के लिए जो battery cell है जो import हो रहे है mainly from China वो हमारी dependence खतम होगी तो सिधी सी बात है win-win situation अगर भारत चल्दी से जल्दी अपने आपको mass scale पर hydrogen production को लेकर आता है इसमें private sector के साथ साथ public sector का बहुत बड़ा योगदान रहेगा इंजिनल कोरपरेशन के लावा जो other main companies है भारत petroleum, इंदिसांट petroleum वो सब का भी interest इस तरफ जगा है तो आए थे आज का overall update hydrogen fuel cell technology and renewable energy से जुड़े अब जो भी update आपके रहेंगे आपके साथ share करता रहूँगा फिलाल आज के लिए तना ही धन्यवाद वीडियो कों तक देखने के लिए जैहिंद झाल